हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं आपके साथ फूल गोभी का एक बहुत ही टेस्टी सा और बहुत ही इजी सा नाश्ता शेयर करूँगी, जिसे आप बच्चों के लिए दे सकते हैं टिफ़िन बॉक्स में। बहुत ही बेस्ट रेसिपी है, खाने में बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगती है। तो चलिए फ्रेंड्स, देख लेते हैं कि इसको कैसे बनाया जाता है। तो आज की इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे मीडियम साइज़ की एक फूल गोभी ले ली है। उसे अच्छे से मैंने धो लिया है और इस तरह बड़े बड़े पीसों में कट कर लिया है। साथ में ही हम कुछ सब्जियाँ और लेंगे, जैसे कि मैंने थोड़ी सी प्याज ली है, थोड़ी सी शिमला मिर्च, साथ में ही थोड़ा सा अदरक है और एक से दो हरी मिर्च और ढेर सारा हरा धनिया। तो सभी सब्जियों को आपको यहाँ पे बिल्कुल फाइन चॉप करना है और उसी के साथ हम यहाँ पे लेंगे एक उबला हुआ आलू। तो आप चाहें तो यहाँ पे गाजर भी डाल सकते हैं अगर आपको गाजर पसंद है। उसके बाद हम लेंगे एक ग्रेटर और सारे फूल गोभी को इस तरह हम ग्रेट कर लेंगे। तो आप चाहें तो बड़े छेद वाला जो ग्रेटर आता है उसका यूज़ भी कर सकते हैं, पर इस बारीक वाले छेद वाले ग्रेटर से अगर इसे ग्रेट करेंगे तो ये बहुत ही बारीक बन के तैयार हो जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसी तरह सभी गोभी को पहले हम कर लेंगे ग्रेट और जो इनके डंठल रह जाते हैं उन्हें हम हटा देंगे, क्योंकि उनका यूज़ हम रेसिपी में नहीं करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे फूल गोभी को मैंने ग्रेट कर लिया है और चलते हैं हम आगे की तरफ। तो यहाँ पे मैंने चार स्लाइस वाइट ब्रेड की ली हैं। तो इस रेसिपी में आप ब्राउन ब्रेड भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद लेंगे एक ग्राइंडिंग जार और ब्रेड को तोड़ के हम डाल देंगे ग्राइंडिंग जार में, क्योंकि इसके हम बनाएँगे ब्रेड क्रम्स। तो इस रेसिपी में आपको ब्रेड के किनारे हटाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, इन्हीं के साथ आप इन्हें ग्राइंड कर लें। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इनका बहुत ही अच्छा सा दरदरा सा एक पाउडर बनके तैयार हो गया है। तो इसे भी हम निकाल लेते हैं सेम उसी वाले बड़े से बाउल में जिसमें हमने गोभी को ग्रेट किया था। तो अब अपने नाश्ते को अच्छा सा करारापन देने के लिए यहाँ पे हम ऐड करेंगे वन फोर्थ कप चावल का आटा और अच्छे टेस्ट के लिए ऐड करना है यहाँ पे वन फोर्थ कप बेसन। साथ में ही हमने जो बॉयल्ड आलू लिया था उसे भी हम ग्रेट कर देंगे। तो इस रेसिपी में आलू को आपको कद्दूकस ही करना है, हाथों से मैश करके आपको नहीं डालना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह आलू के लच्छे बनके तैयार हो जाते हैं। और इसके बाद हमने जो सारी सब्जियों को काट के रखा है, सभी सब्जियां हम इसमें डाल देंगे। और अदरक का टुकड़ा है उसे भी हम बिल्कुल फाइन, बिल्कुल बारीक इस तरह ग्रेट कर लेंगे।
तो दोस्तों, आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आपको आज की ये वीडियो अच्छी लग रही हो तो नीचे एक लाइक का बटन दिया हुआ है, उसे ज़रूर प्रेस करें, जिससे मुझे भी पता चलता है कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लग रही हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बाकी सारी बची जो सब्जियाँ थी उन्हें भी हमने डाल दिया है इसमें और अब इसमें हम कुछ हल्के फुल्के मसाले ऐड करेंगे। तो मसालों में आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, साथ में ही कलर के लिए आधा चम्मच हल्दी पाउडर और उसी के साथ डालेंगे यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो नमक आप यहाँ पे सफ़ेद या काला जैसा खाते हैं वैसा ऐड कर सकते हैं। साथ में ही डालेंगे थोड़ी सी हींग और थोड़ा सा गरम मसाला। तो इस रेसिपी में आप हींग ज़रूर ऐड करें, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और उसके बाद हम डालेंगे यहाँ पे आधा चम्मच भर के अजवाइन, जिसे हाथों से क्रश करके ही डालेंगे। और साथ में डालेंगे आधा चम्मच भर के जीरा। सभी को डालने के बाद यहाँ पे बहुत अच्छे से हम इसे करेंगे मिक्स। तो इसे मिक्स करने के लिए आपको यहाँ पे पानी नहीं ऐड करना है इसमें बिल्कुल भी। जो हमने आलू यूज़ किया है वो बॉइल्ड है और सब्जियाँ हमारी बिल्कुल कच्ची हैं। तो कच्ची सब्जियों में काफ़ी पानी रहता है, उसी से हमारा जो मिक्स है वो बन के तैयार हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह पहले हाथों से अच्छे से मिक्स कर लें इसे और मिक्स करने के बाद इसे थोड़ी देर के लिए आप उठा के साइड में रख दें। तो मिक्स को हमने उठा के रख दिया है साइड में, जिससे कि उसमें थोड़ा सा पानी रिलीज़ हो जाएगा और वो अच्छे से बाइंड हो जाएगा। तो उसे साइड में रखने के बाद इधर हम बनाएँगे बहुत ही तीखी चटपटी सी एक चटनी। तो चटनी को बनाने के लिए सिंपली हमें हरा धनिया लेना है, खूब सारा उसे अच्छे से धो लेना है और इस तरह रफली काट लेंगे। साथ में ही डालेंगे दो से तीन हरी मिर्च और थोड़ा सा अदरक। तो आज जो ये नाश्ता हम बनाने वाले हैं, ये हरे धनिए की चटनी के साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। वैसे आप इसे केचप के साथ भी खा सकते हैं। तो साथ में ही अब इसमें हम ऐड कर देंगे दो चम्मच फ्रेश दही और उसी के साथ हम यहाँ पे डालेंगे दो चम्मच भर के सेब भुजिया। तो आपके पास जो कोई भी सेब भुजिया हो वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। साथ में ही डालेंगे यहाँ पे थोड़ा सा नमक, एक चम्मच भर के जीरा और लगभग आधा छोटी चम्मच भर के डालेंगे लाल मिर्ची का पाउडर। थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और ढक्कन लगा के बिल्कुल स्मूथ इसे पीस लेंगे। तो आप चाहें तो यहाँ पे लाल मिर्ची स्किप कर सकते हैं, पर मैंने चटनी को थोड़ा सा चटपटा बनाया है, इसीलिए मैंने थोड़ा सा इसे ऐड कर दिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी चटनी जो है बन के बिल्कुल तैयार है, बहुत ही तीखी और बहुत ही चटपटी सी। तो उसे रखते हैं साइड में, चलते हैं मिक्स की तरफ। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मिक्स काफ़ी सॉफ्ट हो गया है। तो अब ये अच्छे से बाइंड भी हो रहा है, बस हाथों से मसलते हुए इसका एक डो बना के आपको तैयार कर लेना है। तो फ्रेंड्स, इसमें हमने चावल का आटा मिक्स किया है, जिससे कि हमारी जो रेसिपी बनेगी बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगी और बेसन डाला है तो उसकी वजह से इसका फ्लेवर जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो एक बार आप मेरे कहने पे ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, ये घर में सभी को बेहद पसंद आएगी।
तो देखिए बस इस तरह एक दो मिनट तक आप इसे मसलते हुए इसका डो बना के तैयार कर लीजिए और ये इजीली बिल्कुल परफेक्ट डो में कन्वर्ट हो जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ऑलमोस्ट हमारा जो डो है वो बनके तैयार हो गया है। उसके बाद सबसे पहले हम हाथों को अच्छे से वॉश कर लेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे बहुत थोड़ा सा कुकिंग ऑयल। हाथों पे ऑयल को अच्छे से ग्रीस करेंगे और इस तरह थोड़ा सा मिक्स लेके सबसे पहले हम एक बनाएँगे लड्डू और उसे हम फ्लैट करते हुए इसे टिक्की का शेप दे देंगे। तो आपको ध्यान रखना है कि इसे बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखना है, इसे पतला ही रखना है, जिससे कि अच्छे से हम इसे सेलो फ्राई कर सकें और ये अंदर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बन सके। तो देखिए इस तरह ये टिक्की बन के तैयार हो गई है। तो चलिए चलते हैं अब इसे फ्राई करने की तरफ। तो इधर कुकिंग ऑयल गर्म हो गया है और जैसे ही हमारा कुकिंग ऑयल गर्म हो जाएगा तो बस एक एक टिक्की को उठा के हम इसमें डाल देंगे। तो नाश्ते को फ्राई करते समय उससे पहले आप ऑयल का टेम्परेचर ज़रूर चेक कर लें। तो इस तरह एक छोटी सी गोली बनाएँगे और इसमें डाल के देख लेंगे। और देखिए आप यहाँ पे ऑयल का टेम्परेचर बिल्कुल परफेक्ट है, इतना ही हमें इसके लिए चाहिए। तो बस एक एक करके हम इस शेप को बनाते जाएँगे और इसमें डालते जाएँगे। चाहे तो आप हाथों हाथ इन्हें बना लीजिए या फिर आप सभी नाश्ते को पहले बना के रख लीजिए, उसके बाद इन्हें आप फ्राई कर लें। तो आप चाहें तो इस नाश्ते को डीप फ्राई भी कर सकते हैं या फिर आप मेरी तरह शैलो फ्राई भी कर सकते हैं। तो इस नाश्ते को मैं आज हाथों हाथ बना रही हूँ। तो जितने भी पैन में आ जाएं एक बार में आराम से उतने ही आप इसे एक बार में डालें। तो देखिए यहाँ पे शेप आप अपने हिसाब से छोटी बड़ी कैसी भी रख सकते हैं यहाँ पे। और जब ये नीचे से अच्छे कलर में आ जाए तब आप इन्हें पलट दें और इसी तरह दोनों साइड अलट पलट के बिल्कुल गोल्डन सुनहरा कलर आने तक इन्हें आप फ्राई कर लें। तो देखिए दोस्तों, नीचे इस पे बहुत अच्छा सा सुनहरा कलर आ गया है। उसके बाद हम चिमटे की मदद से इन्हें इस तरह पलट देंगे। तो फ्रेंड्स, एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाएं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, साथ में बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी भी बनती है। आप इसे बच्चों के लिए भी दे सकते हैं टिफ़िन बॉक्स में, या फिर आपके यहाँ पे कोई मेहमान आने वाला है तो भी आप इन्हें बना के उन्हें सर्व कर सकते हैं, या फिर आपके यहाँ कोई छोटी मोटी kiti पार्टी है तब भी आप इन्हें बना सकते हैं। बनाने में तो आपने देखा ही कितना ज़्यादा इजी है और खाने में सुपर टेस्टी। तो देखिए एक तो बन के तैयार हो गया है। तो चलिए अब हम निकाल लेते हैं और इसी तरह बाकी बचे हुए नाश्ते को भी बना के तैयार कर लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है फूल गोभी का एक बहुत ही टेस्टी और नया नाश्ता, जिसे आपने कभी भी बना के ट्राई नहीं किया होगा। बिलीव मी फ्रेंड, जो कोई भी फूल गोभी ना खाता हो उसे अगर आप ये रेसिपी खिलाएँगे तो वो पहचान भी नहीं पाएगा कि इसमें आपने ढेर सारी सब्जियाँ और फूल गोभी ऐड किया है। बहुत ही ज़्यादा सुपर टेस्टी बनता है और सुपर क्रिस्पी, और ऑयल तो बिल्कुल भी एब्जॉर्ब नहीं करता है। तो एक बार आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स। तो दोस्तों, अगर आपको आज की रेसिपी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें। साथ ही मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो मैं मिलती हूँ आपसे एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.